नमस्कार दोस्तों मैं बागुरूम प्टेल आप सब का अपने यूट्व चैनल बायोजी जोन में एक बार फिर स्वागत करता हूँ तो दोस्तों चलिए आज का जो हम टॉपिक लेकर के उपस्थित हैं आज का टॉपिक है बायोटेकनलाजी और बायोटेकनलाजी से संबंधित महत्पूर्ण प्रसनों को लेकर हम आज उपस्थित हैं और आज आपका होने वाला है मौक टेस्ट तो चलिए देख लिए जाए आखिर इस बायोटेकनलाजी में कैसे कैसे प्रसन आते हैं चलिए देखा जाए पहला प्रसन क्या कर रहा है मेरे दोस्त कह रहा है एंटी बायोटिक्स क्या होते हैं प्रति जैविक क्या होते हैं कर रहा मेडिसीन्स होते हैं कि टॉक्सिन्स होते हैं विसागत होते हैं कि प्लांट्स होते हैं कि सीरफ होते हैं क्या होते हैं एंटी बा पैंसलीन वाच डिसका दोर्फ हो जा गया था उसका राइट एंसर है अलेगजंडर फलेमिंग ने ही 1998 इसे क्या किया था खोजा था ठीक है पैंसलीन को सबसे पहले नहीं सबसे पहला खो जा गया जाता है कि रहा है streptomyces venusus streptomyces aureofasciens streptomyces remosis streptomyces gracius तो इसका right answer किया है मेरे दोस्ति इसका right answer है streptomyces remosis ठीक है किस से teramyces किस से obtained किया जाता है streptomyces remosis इसका सही उत्तर है ठीक है चलिए अगला प्रसन देख लिया जाए अगला प्रसन क्या कह रहा है चानमर का कह रहा है कि who was the first कौन पहला था to isolate streptomyces जिसने streptomyces को क्या किया था प्रथक किया था तो streptomyces को सबसे पहले अलग किस ने किया था ऐसा कह रहा है कह रहा है कि ट्वार्ट ने कि फलेमिंग ने कि wax man ने कि koach ने रॉबर्ट कोच ने तो इसका राइट एंसर क्या है मिरे दोस्त इसका राइट एंसर है wax man किसने wax man ने ठीक है तो इन्हों ने ही सबसे पहले streptomyces को isolate किया था ठीक है सबसे पहले waxman ने तो चलिह अगला प्रसन क्या कह रहा है पांच नंबर का कह रहा है स्टैप्टोमाईसीन है तो इसका राइट अंसर पैयरorta है इसका धारा जी बिल्होंकुल प्रक्रविक है Windows पहला ही फारा फी सिजी एक मुष्ल में प्रक इनग Васisалаewup की व्हें के लिए किडवन के लिए उत्तर दाई होता है यह कौने से Dooms quick्ष इंज़ सबसे से पहले कि एंटीबायोटिक्स की संख्या obtainable from streptomyces gracius ठीक है, कि streptomyces gracius से जो प्राप्त की जाती है, वो एंटीबायोटिक्स की संख्या लगवग कितनी है, ठीक है, तो कहरा है कि 10 है, कि 20 है, कि 30 है, कि 40 है इसका सही उत्तर क्या है, मेरे दोस्ट इसका सही उत्तर है, 40, 40 D is the right answer, अगला प्रसन क्या कहरा है, देखी उस अगले प्रसन को, करा the concept of antibiosis antibiosis कहरा है, यहाँ antibiosis कहरा है, ठीक है the concept of antibiosis was given by antibiosis concept सबसे पहले किस के दोरा दिया गया था, ऐसा कहरा है, ठीक है, करा है, बेपस के दोरा कि पॉस्चर के दोरा, कि वैक्स मैन के दोरा कि वैली मिन के दोरा, तो इसका right answer क्या हो जाएगा, मिरे दोस्त, इसका right answer जी, बिल्कुल, आप हमारे comment box में एक आख question, आप लोग भी comment box में comment करके बताएए, चलिए, question number 8 जो answer है, आप लोग हमारे comment box में comment करके बताएए, बिल्कुल, कि इसका right answer क्या होगा, ठीक है, चलिए, question number 9 की बात करते हैं, कह रहा है, हमुलीन इज, हमुलीन क्या है, कह रहा है कि N-acid protein carbohydrate हमुलीन क्या है, हमुलीन क्या है, कह रहा है protein वसा, आमल है carbohydrate, तो इसका right answer है, बी, protein है है, क्या है, protein है, हमुलीन, चलिए, आगला प्रसन क्या कह रहा है, अगले प्रसन को देखते हैं, कह रहा है restriction indonuclease, restriction indonuclease, कह रहा है ease, क्या है, किसके लिए specific होता है, कह रहा है specific for each gene, प्रतेक gene के लिए specific होता है, common to all gene, common to all RNAs common to all organism, तो इसका right answer क्या हो जाएगा भई, restriction indonuclease, ठीक है क्या हो जाएगा, इसका right answer तो इसका right answer है, मेरे दोस्ट इसका right answer is specific for each gene प्रतेक gene के लिए specific होता है, restriction indonuclease, ठीक है, इस the right answer, अगला कह रहा है कि the central dogma of molecular biology और था CDMB CDMB, central dogma molecular biology, इज, कर भाएगा, इसमें आ है, कर रहा है क्या रहा हूँ कर रहा है, कर रहाぎ, DNA रहाँ, DNA to DNA, और इसस से protein, ठीक है, नहीं, अब यहाँ देखे, k रहा is DNS RNA, RNAiteit, RNAश, protein, देखे, इसका right answer क्या है, इसका right answer है, मेरे दोस्स इसका right answer है, D, ठीक है कि DNA से RNA बनता है और RNA से फिर यह भी बन सकता है और RNA से क्या बनता है प्रोटीन ठीक है और चलिए अगला परसन क्या कह रहा है अगला परसन को भी देख लेते हैं question number 12 करा एक दे enzyme TPA is used to enzyme TPA ठीक है कह रहा है maintain록 pressure strength tissue increase plasma dissolve blood clots कहा है इसका right answer क्या हो जाएगए मेरे दोस्त का right answer is dissolve blood plots ठीक है dissolve blood clots अगला question क्या कह रहा है और RNA ut enzyme रहा है Pura Fide Bride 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 By क्या है मेरे दोस्त इसका right answer है Christian Hansen के द्वारा किसके द्वारा Christian Hansen के द्वारा चली अगला प्रसन क्या कह रहा है अगले प्रसन की तरफ भी हम बढ़े लेते हैं देखे कह रहा है कि steroids are used in steroids किसमें use होता है कि बर्थ control में जल्मे के समय में ठीक है treatment of hormonal balance treatment of autoimmune disease ठीक है autoimmune disease treatment of autoimmune disease all of these ठीक है तो इसका right answer क्या है all of disease is the right answer इसका चौथा सही उत्तर है करा hybrid domains are employed for hybrid domains are employed for किसके लिए यह employed होता है कारिरत होता hybrid domains ठीक है किसके लिए करा synthesis of antibiotics killing cancer synthesis of monoclonal antibodies production of somatic hybrids ठीक है तो इसका right answer क्या होगा इसका right answer है मेरे दोस्त सी synthesis of monoclonal antibodies ठीक है monoclonal antibodies के sensation के लिए hybrid domains को क्या किया जाता है प्रियों किया जाता है चलिए अगला परसन क्या कह रहा है करा restriction enzyme was discovered by restriction enzyme किसके द्वारा खोजा गया था कहरा बर्ग के द्वारा smith and nor के द्वारा waxman के द्वारा legend family के द्वारा ठीक है तो बताए इसका right answer क्या हो जाएगा देखिए यहां तो होना चाहिए एक अर्बर भी होना चाहिए कौन से बग्यानिक वर्नर अर्बर ठीक है अर्बर तो अर्बर यहां नहीं दिख रहे हैं तो हला कि मैं बता दूँ इसका right answer क्या है restriction enzyme जो है खोजा गया था अर्बर, smith and north यह तीनों थे ठीक है अर्बर, smith and north यह तो इसका right answer होगी अब B B is the right answer अगला प्रस्न कहा रहा है which of the following is used in biotechnology निमने में से कौन biotechnology में यूज होता है कह रहा है cattle की east की both cattle and east both की neither cattle nor east ठीक है तो इसका right answer क्या हो जागा मेरे दोस्त इसका right answer फटाक से बताइए इसका right answer है both cattle, पसू भी और east का भी उप्यों किया जाता है बायोटिक ना लाजी में अगला प्रस्न क्या कहा रहा है देखी प्रस्न नमबर 18 कहा रहा है triple antigen RDPT is mint for इसका क्या अर्थ है DPT ठीक है कहा रहा है कि a vaccine against malaria typoid and cancer एक ऐसा vaccine है जो typoid और malaria cancer के विरुद्ध कारी करता है mixture of viruses that causes titanus diphtheria and whooping cough ठीक है अगला कहा रहा है a vaccine against polio rabies and hepatitis a vaccine against titanus whooping cough and diphtheria तो इसका right answer क्या है मेरे दोस्त इसका right answer है जी बिल्कुल एक vaccine है DPT जो कि इसके खिलाप जिसको लगा जाता है titanus whooping cough and diphtheria में ठीक है diphtheria whooping cough और titanus के विरुद्धिक को यूज किया जाता है ठीक है चलिए अगला प्रसन क्या कह रहा है अगले प्रसन को देखते हैं कह रहा है अगला प्रसन कि haploid plants ठीक है अगुनित haploid plants can be obtained by culturing किसके संबर्धन द्वारा haploid plants प्राप्त किया जाता है कह रहा है young leaf, indo sperm, pollen grain, root tips ठीक है तो इसका right answer क्या हो जाएगा इसका right answer है pollen grain ठीक है pollen grain is the right answer अगला कह रहा है aplasmid प्लाजमिड क्या है genetic material of virus नहीं वाइरस का genetic material नहीं है in a bacterial cell, bacterial cell में extrachromosomal DNA है जी विलकुल यहीं सही है ठीक है यह question तो बार बार बहुत बार आया है ठीक है तो इसका right answer अगला प्रस्ण क्या कह रहा है देखिए अगला प्रस्ण क्या कह रहा है कि anti-scurvy vitamin C किसे कहते हैं ठीक है Celcius पर और कितने समय तक कि तने समय तक कितने समय दूद का पा स्चूराईजेस पर होता है यह पास्चूराईजेस करिया कितने पर होती है साथ मिनने नबबे डिगरी सेलसियस All 50 अधी सेलसियस ठीक कहा एक इसका रहा है कि योगाइट कि के दवारा प्र्जूज होता है अगला क्या कर देखिए उसको भी कर रहा है कि च्रुटि पोटैंसी क्या है आप जानते कि यह जो है को सिका से संपूर जीधारी के बनने की क्रिया क्या कराती है ये छमता जिसमें होती है एक ऐसी cell undifferentiated moss of cell जिसमें जो है एक संपूर प्लांट ग्रो करने देने क्छमता होती totipotency कहलाती करा है इसका मतलब क्या है formation of cell नहीं formation of organ नहीं formation of individual एक individual का बर्थ बन जाना जी बिल्कुली हाँ ये ही इसका right answer है ठीक है कि एक undifferentiated moss of cells ठीक है इससे जो है संपूर जिधारी का निर्माट की छमता क्या कहले थी totipotency ठीक है अगला प्रसन क्या कह रहा है देखिए करा है इंजिनेटिक इंजिनेरिंग में अनुवांस की अभियांतरकी में सम important enzymes are used कुछ है महत्पूर इंजिनेरिंग यूज किया जाते हैं जनेटिक इंजिनेरिंग में वन आप देमोंस में से एक है कह रहा है कौन है topo isomirase, helicase, restriction endonuclease और translocase इसका right answer क्या है restriction endonuclease इसे biological seizure भी कहते हैं तो चलिए दोस्त आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक फिर मिलेंगे next lecture के साथ लेकिन आज का topic कैसा रहा आप लोग कमेंट करके जरूर बताएगा और जो हमने एक प्रस्णा उत्तर आप लोगों के लिए कहा उसका उत्तर भी जरूर बताएगा ओके थेंक यू